हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं इंडिया के Road Transport और Road Safety के बारे में। तो इंडिया में जितने भी ट्रांसपोर्ट मीडियम है, जैसे रोड हो गया, रेल हो गया, वाटर, एयर, तो उसमें से रोड जो है वो सबसे ज़्यादा परसेंटेज ट्रैफिक शेयर करती है और शहरों में इसका इम्पोर्टेंस और भी ज़्यादा है। इसलिए गवर्नमेंट ने नेशनल अर्बन ट्रांसपोर्ट पॉलिसी लेके आई थी ताकि शहरों की जो ट्रांसपोर्ट पॉलिसी है वो सेफ़ हो, अफोर्डेबल हो, कंफर्टेबल हो। लेकिन इसके साथ साथ और भी बहुत कुछ चैलेंजेस एसोसिएटेड है, चलिए हम देख लेते हैं। तो इनएडिक्वेट पब्लिक ट्रांसपोर्ट, यानी हमारे जितना पॉपुलेशन है ज़्यादा उतना पब्लिक ट्रांसपोर्ट अवेलेबल नहीं है। फिर है अर्बन पॉल्यूशन बाय व्हीकल्स। हम सबको पता है जो गाड़ियों की धुआँ है उससे कितना पॉल्यूशन है। दिल्ली के एयर पॉल्यूशन तो सबको ही पता है। फिर है congestion lead to fuel waste, low speed, parking problem. तो बहुत ज़्यादा व्हीकल्स है, प्राइवेट व्हीकल्स ज़्यादा है शहरों में, तो इसके लिए कंजेशन होती है और कंजेशन में ट्रैफिक में गाड़ियाँ रुक रुक के चलती है, इसलिए फ्यूल भी वेस्ट होती है और जो टाइम है वो भी वेस्ट होती है और इकोनॉमिक लॉस भी होती है। फिर है अफोर्डेबिलिटी। सीएसई ने एक रिपोर्ट में कहा था कि जो दिल्ली का मेट्रो है वो सेकेंड मोस्ट अनअफोर्डेबल है आफ्टर हैनोई वियतनाम। और इसके लिए क्योंकि अफोर्डेबल नहीं होता है बहुत सारे लोगों के लिए, वो अनसेफ ट्रैवल करते हैं, ओवर क्राउडिंग करते हैं, तो सेफ्टी एक बहुत बड़ा इशू है। तो हम देख लेते हैं कि Road Safety को लेके गवर्नमेंट ने क्या-क्या स्टेप्स लिया है। पहला आता है नेशनल Road Safety काउंसिल। एक काउंसिल बनाया गया ताकि जो Road Safety रिलेटेड इश्यूज़ है उनको प्रॉपरली एड्रेस किया जाए। फिर है भारतमाला परियोजना, यह बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके थ्रू जो इंफ्रास्ट्रक्चर गैप है उसको ब्रिज करना है, नए नए रोड बनाना है और जो हिंटरलैंड है उसके साथ कनेक्ट करना है। फिर है dedicated freight corridor to decongest. जो गुड्स होते हैं और जो इंसान होते हैं वो एक ही रोड को शेयर करती है, इसलिए और ज़्यादा कंजेशन होती है और इकोनॉमिक लॉस भी होती है। इसलिए डेडिकेटेड यानी फ्रेट के लिए, गुड्स के लिए एक डेडिकेटेड कॉरिडोर बनाना चाहिए जहाँ पे लोग नहीं जाएंगे, सिर्फ जो फ्रेट है, जो सामान है, गुड्स है, वही जाएंगे। इसके थ्रू डीकंजेस्ट करने की बात की जा रही है। और एक कमेटी है एस सुंदर नाम की, जो कि साइंटिफिक स्टडी करती है Road Safety के बारे में। तो ये एक कमेटी आप ज़रूर मेंस में आप मेंशन करना। इसके बाद एक और बहुत इम्पोर्टेंट एक्ट आया था 2019 में, वो है मोटर व्हीकल अमेंडमेंट एक्ट 2019। तो इसमें कहा गया है कि जो रोड एक्सीडेंट विक्टिम्स है, विक्टिम्स यानी जो भी इनोसेंट पब्लिक है जिनका कोई दोष नहीं है, फिर भी वो लोग इंजरी होते हैं, उनका लॉस होते हैं, उनके लिए कंपनसेशन की व्यवस्था की जाएगी। फिर है ensure cashless treatment during golden hour. अब गोल्डन आवर क्या है? जो कि नॉर्मली इंजरी के एक घंटे बाद तक उस पीरियड को गोल्डन आवर कहा जाता है। उस टाइम ट्रीटमेंट मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और अगर ट्रीटमेंट नहीं मिली तो इंसान मर भी सकता है, इसीलिए इसको गोल्डन आवर कहा जाता है। तो इसी गोल्डन आवर में कोई अगर आता है तो उसको कैशलेस ट्रीटमेंट दिया जाएगा। फिर है मोटर व्हीकल एक्सीडेंट फंड। ये जो कैशलेस ट्रीटमेंट है, ये जो कॉम्पेंसेशन है, इसके लिए, इसको फंड करने के लिए एक dedicated motor vehicle accident fund भी बनाने की बात की जा रही है। फिर कंपलसरी इंश्योरेंस, जो गाड़ियों का इंश्योरेंस है वो ज़रूर करवाना चाहिए। फिर है good Samaritans who bring victims to hospital will not be liable for any legal action. बहुत सारे लोग हेल्प करने के लिए डरते हैं क्योंकि उनको लगता है कि हम लेके जाएंगे तो हम ही फिर फंस जाएंगे, हम ही से सवाल जवाब करेगी पुलिस और फिर कोर्ट कचहरी होगी, इसलिए बहुत सारे लोग मदद करने नहीं आते हैं। इसलिए इस लॉ के थ्रू कहा गया है कि जो गुड समरिटन्स है, यानी जो हेल्प करेगा इंजर्ड पर्सन को हॉस्पिटल लेके आएगा, मदद करेगा, उनको कोई भी लीगल एक्शन के लिए लायबल नहीं होना पड़ेगा। फिर हम देख लेंगे कुछ वे अहेड। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो वेरियस ट्रांसपोर्ट एजेंसीज है और मिनिस्ट्रीज़ है, जैसे Road Transport हो गया, हाईवे हो गया, फिर हेवी इंडस्ट्री भी हो गई, तो उनके बीच में एक कोऑपरेशन होनी चाहिए। और फिर जो transport and land use policies है उसमें भी कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए। जैसा लैंड उसका ट्रांसपोर्ट सिस्टम और ट्रांसपोर्ट पॉलिसी भी वैसी होनी चाहिए। फिर है promotion of public transport and e vehicles, हमारे एनवायरनमेंट के लिए ये बहुत ज़रूरी है। फिर है ensuring women safe mobility and emergency helpline. जो दिल्ली का निर्भया कांड हुआ था उसके बाद से वोमेन सेफ्टी बहुत बड़ा एक इशू बन गया है, तो उसमें स्पेशल फोकस होना चाहिए। और इसके अलावा भी लोगों को और भी ज़रूरत हो सकती है इमरजेंसी, कोई मेडिकल नीड आ गई, किसी को कुछ और नीड आ गई, तो एक इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर होनी चाहिए।
फिर हम एक पॉजिटिव नोट के साथ कंक्लूड कर देंगे, जैसे कि strict enforcement of laws, use of AI for traffic management should be implemented, यानी कि जो भी ट्रैफिक लॉज है वो स्ट्रिक्टली इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए और ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सहारा लेना चाहिए। And also there is a need of three C for transforming mobility in India. जो इंडिया के ट्रांसपोर्ट सिस्टम है उसको और ज़्यादा बेटर करने के लिए थ्री सी पॉलिसी अपनाना चाहिए और इस थ्री सी में आता है क्लीन, कन्वीनियंट, कंजेशन फ्री, यानी क्लीन यानी एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से, कन्वीनियंट यानी लोगों की कन्वीनियंस मतलब सुविधा होनी चाहिए, कंजेशन मीन ओवर क्राउडिंग नहीं होना चाहिए। तो थ्री सी आप याद रखना और इस तरह से न्यूमोनिक्स में आप अगर कंक्लूड करेंगे वो और ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो ये था आज का लेक्चर, आई होप आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।